Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में इस katori blouse की कटिंग और stitching करना सीखेंगे। इसे हम 38 साइज का बनाएंगे फ्रेंड्स और Deep neck पे बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमने लाइनिंग ली है। सबसे पहले हम लोग अपनी लाइनिंग पे कटिंग करेंगे। इसके लिए देखिए हमने लाइनिंग को डबल फोल्ड करके रख लेना है और बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए हमने फोल्डेड साइड अपनी ओर रखा है, नीचे से एक लाइन मार्क कर लेना है फ्रेंड्स कपड़े को सीधा करने के लिए। अब देखिए यहाँ से अपने ब्लाउज की लेंथ लेंगे। ब्लाउज की लेंथ यहाँ पे हमारी साढ़े तेरह इंच है। एक इंच मार्जिन का प्लस किया है, साढ़े चौदह इंच ले लिया है फ्रेंड्स। अड़तीस चेस्ट का ब्लाउज है और Deep neck पे है। तो देखिए हमने शोल्डर साढ़े पाँच इंच लिया है। आर्म होल छः इंच लेंगे। आप अपने स्लीव राउंड के अकॉर्डिंग इसे घटा बढ़ा भी सकते हैं। देखिए चेस्ट हमारी अड़तीस है, उसको चौथाई लेना है, साढ़े नौ इंच। दो इंच का मार्जिन रखेंगे। अब देखिए फ्रेंड, जितना हमारा तैयार है वहाँ से पहले हाफ करेंगे और फिर एक बार और हाफ करेंगे। इस तरह से बैक पार्ट के आर्म होल का हम शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से हमको शेप दे देना है। अब देखिए फ्रेंड, कमर का चौथाई लेंगे। कमर हमारी इकतीस इंच है, तो यहाँ पे हमने पौने आठ इंच ले लेना है। आठ इंच में दो पॉइंट कम फ्रेंड्स। और देखिए एक इंच का डॉट रखेंगे, दो इंच का मार्जिन। इस तरह से करके हमने अपनी कटिंग और फिटिंग की मार्किंग लगा लेनी है। ये हमारा जो दो इंच का मार्जिन होता है फ्रेंड्स, बाद में ये हमारा डेढ़ इंच का ही बचता है। हाफ इंच हम बैक पार्ट से कट कर देते हैं, क्योंकि जितना आर्म होल हमारा बैक पार्ट में होता है उतना ही हमारा फ्रंट में होना ज़रूरी है। इसके लिए हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे तो समझ लेंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए हमने हाफ इंच कटिंग के पास ऊपर उठाया है, इससे हमारे आर्म होल के पास झोल नहीं आएगा। और देखिए इस तरह से करके हमने कमर का हाफ कर लेना है और हाफ हाफ इंच की टक्स लगा लेनी है। गले की चौड़ाई देखिए हमने ढाई इंच रखी है। आप अपने अकॉर्डिंग इसे सवा दो या ढाई इंच भी रख सकते हैं, दो इंच भी रख सकते हैं फ्रेंड्स। और देखिए गला हमारा साढ़े दस इंच का आ रहा है। इस तरह से हमने अपने शोल्डर आर्म होल को गले के अकॉर्डिंग लिया है। तो देखिए गले की ब्रॉडनेस हमने तीन इंच ली है फ्रेंड। इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे और मटका शेप देंगे गले का। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए शोल्डर को हमने हाफ इंच डाउन करना होता है। Deep neck पे हमेशा शोल्डर को गले की साइड डाउन करते हैं फ्रेंड्स। बोट नेक और कॉलर वाले में हम आर्म होल की साइड डाउन करते हैं। और देखिए इस तरह से करके हमने बैक पार्ट की कटिंग कर लेनी है। तैयार पे कट लगा लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए हमारा तैयार है फ्रेंड्स। और अब अपने फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। इसके लिए देखिए हमने ओपन साइड अपनी ओर रख लिया है। और देखिए फ्रेंड बैक पार्ट को इस तरह से रखेंगे और स्टिच बैक पार्ट को उतार लेंगे। और देखिए दो इंच आगे की साइड दो या ढाई इंच हमने एक्स्ट्रा रखना है। इसमें हम ढाई इंच एक्स्ट्रा रखेंगे क्योंकि हमारा हैवी साइज है। और देखिए फ्रेंड बैक पार्ट को हम स्टिच उतार लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने बैक पार्ट को उतार लेना है।
अब देखिए फ्रेंड, अपने बैक पार्ट को हटा लेना है और यहाँ पे जो हमने हाफ इंच उठाया था उसको कट कर लेंगे। इससे हमारे आर्म होल के पास झोल नहीं आता है। आप लोग कहते हैं कि आर्म होल के पास झोल आता है, कपड़ा सिकुड़ता है फ्रेंड। अगर आप इस तरह से कटिंग करेंगे तो बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा। और देखिए अब आर्म होल पे हमने गहराई देनी है फ्रंट पार्ट में, तो शोल्डर को नाप के हमने एक लाइन सीधी मार्क कर लेनी है। और देखिए जैसे हमने बैक पार्ट में आर्म होल को मार्क किया था, सेम उतना ही हमने फ्रंट पार्ट में रखना है, क्योंकि फ्रंट हमारा कटोरी ब्लाउज में टक्स नहीं आता है फ्रंट पार्ट में, तो जितना आर्म होल हमारा बैक होता है उतना ही हमारा फ्रंट में होना चाहिए। इसलिए इसमें से हम बैक पार्ट से हाफ इंच का मार्जिन हटा देते हैं फ्रेंड, तो डेढ़ इंच का मार्जिन बचता है। और फ्रंट में हमको दो इंच का मार्जिन रखना होता है, क्योंकि कटोरी जॉइंट करते समय हाफ इंच का मार्जिन चला जाता है। अब देखिए हमने गले की लंबाई यहाँ पे सात इंच ली है, टक्स की लंबाई हमने साढ़े दस इंच ली है फ्रेंड, और बेल्ट की लंबाई हमने यहाँ पे साढ़े बारह इंच ली है, टक्स से दो इंच नीचे। हमने अपनी लाइन को मार्क कर लेना है, बेल्ट की लाइन को, टक्स की लाइन को और गले की लाइन को फ्रेंड्स। इस ब्लाउज में हम अपनी लेंथ एक्स्ट्रा नहीं लेते हैं, जितना हमारा बैक पार्ट होता है उतनी उसी के बराबर लेते हैं फ्रेंड्स। और देखिए हमने गले को मार्क कर लेना है। आप गला अपने अकॉर्डिंग ब्रॉड बना सकते हैं फ्रेंड्स। कटोरी ब्लाउज का गला आप जितना ब्रॉड रखना चाहें रख सकते हैं। और देखिए डेढ़ इंच पे हमने एक गला और मार्क कर लेना है। ये देखिए इस तरह से आप ब्रॉडनेस इसकी बढ़ा सकते हैं। तो अभी हम इसमें ब्रॉडनेस नहीं बढ़ाएंगे फ्रेंड, कटिंग करते समय हम इसकी ब्रॉडनेस बढ़ा लेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से मार्क कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए फिटिंग की मार्किंग भी हम लगा लेते हैं, इसे मार्किंग लगाने में आसानी रहेगी। हाफ इंच हुकाई का ले लेंगे। देखिए फ्रेंड ध्यान से समझिएगा कितना हमने मार्जिन लिया है और कितना हमने एक्स्ट्रा लिया है, ताकि आपकी कटोरी गलत ना हो और अच्छा उभार आता है फ्रेंड। इस तरह से कटिंग करने पे कटोरी में अच्छा सा पफ बनता है। देखिए यहाँ पे हमने हाफ इंच ऊपर की साइड बेल्ट में लिया है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए टक्स की चौड़ाई हमने चार इंच ली है। फिर देखिए जहाँ तक हमारी टक्स की चौड़ाई वहाँ से हमने हाफ इंच नीचे ले लिया है। और फिर देखिए यहाँ पे हमने हाफ इंच ऊपर लिया है। और इस तरह से देखिए अपने बेल्ट का शेप देते हुए मिलाएंगे। ये देखिए परफेक्ट शेप आता है फ्रेंड्स इस तरह से। अब देखिए जितना हमारा पूरा पार्ट आ रहा है इसका हम हाफ कर लेंगे, सेंटर निकाल लेंगे। एक इंच एक्स्ट्रा और लेंगे फ्रेंड्स। सीधी लाइन मार्क कर लेना है। आर्म होल के पास देखिए यहाँ पे ढाई इंच लेंगे, आप ढाई या सवा दो इंच ले सकते हैं। इस तरह से हमने तीनों पॉइंट को मिलाना है तो परफेक्ट कटोरी का शेप आ जाता है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे हमने हुकाई का मार्जिन लिया है, यहाँ से हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। ये हैवी साइज है, यहाँ पे हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। आप इस ब्लाउज में डेढ़ इंच या सवा एक इंच भी एक्स्ट्रा ले सकते हैं फ्रेंड। ये देखिए इस तरह से मार्क कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए अपने बेल्ट को नाप लेते हैं। इस तरह से हम अपने बेल्ट को कटिंग करेंगे तो यहाँ पे देखिए ढाई इंच आ रहा है और यहाँ पे दो इंच। इसे हम कहीं नोट कर लेंगे ताकि बेल्ट कटिंग करते समय हमको याद रहे। ये देखिए इस तरह से करके ढाई और दो हमने नोट कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड जितना हमारा पूरा पार्ट कटोरी का है उसका सेंटर ले लेते हैं।
और यहाँ से देखिए नीचे हमने पौने दो इंच लेना है। देखिए फ्रेंड, डेढ़ इंच से दो पॉइंट ज़्यादा लेंगे हम, तो पूरा इस तरह से करके आएगा। और इस तरह से देखिए हमने शेप दे देना है फ्रेंड्स, ये देखिए। और यहाँ पे देखिए हाफ इंच हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है कटोरी में ज्वाइंट करने के लिए। और यहाँ पे देखिए इस साइड आप मार्जिन ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, इस साइड मार्जिन रखें या ना रखें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इधर हमारा बटन पट्टी रहेगा। जितनी हमारी बटन पट्टी छोटी होती है उतना गला हमारा खींच के आता है फ्रेंड्स, गिरता नहीं है। और देखिए अपने मार्किंग के अकॉर्डिंग हमने कटिंग कर ली है। अब देखिए फ्रेंड्स कटोरी के पार्ट को हमने सेंटर से फोल्ड करना है, जहाँ से हमें कहीं छोटा बड़ा देखिए उसको कट कर देंगे, कट लगा लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से हमने कटोरी अपनी कट कर ली है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अपने साइड वाले पार्ट को कट करेंगे। देखिए इस तरह से कट कर लेते हैं फ्रेंड्स। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी समझ में आएगा, एकदम परफेक्ट ब्लाउज बन के हमारा कंप्लीट होता है इस तरह से कटिंग करने पे। ये देखिए इस तरह से करके हमने कटोरी का पार्ट और साइड का पार्ट कट कर लिया है फ्रेंड्स। अपने बेल्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए देखिए हमने कपड़ा लिया है। सबसे पहले एक इंच का मार्जिन रख लेंगे, ये हमारा सिलाई में जाएगा फ्रेंड। फिर देखिए हाफ इंच का मार्जिन लेंगे, हाफ इंच चौकाई का हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए कमर का चौथाई ले लेंगे, पौने आठ इंच फ्रेंड, दो इंच का मार्जिन लेंगे। इस तरह से हमने मार्क को मिला लेना है, कटिंग और फिट, एक कटिंग की मार्किंग है और एक फिटिंग की है फ्रेंड्स। और देखिए हमने बेल्ट को जैसे मार्क किया था इस साइड दो इंच और इस साइड ढाई इंच फ्रेंड्स। इस तरह से करके हमने इसको बेल्ट का शेप दे देना है और शेप के अकॉर्डिंग इसकी कटिंग कर लेनी है फ्रेंड्स। ये देखिए हमने मार्किंग के अकॉर्डिंग अपने बेल्ट की कटिंग कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमारा फ्रंट पार्ट कट के कंप्लीट हो गया है। अब फ्रेंड्स अपनी स्लीव की कटिंग कर लेते हैं। स्लीव के लिए हमने कपड़े को इस तरह से डबल फोल्ड करना है। एक स्लीव कट करेंगे फ्रेंड, एक स्लीव हम दूसरी साइड से निकाल लेंगे और जितना हमारा चेस्ट होता है उसी के अकॉर्डिंग हमने कपड़े को फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमने साढ़े नौ इंच पे कपड़े को फोल्ड किया है फ्रेंड्स। स्लीव के लिए देखिए यहाँ पे चार इंच है, एक इंच मार्जिन का प्लस करके हमने पाँच इंच ले लेना है। ये देखिए पाँच इंच का हमने एक बॉक्स बना लेना है। अब यहाँ इसी फ्रेंड देखिए यहाँ पे ढाई इंच हम कम करेंगे शेप देने के लिए स्लीव का। छोटी स्लीव में हम ढाई इंच कम करते हैं फ्रेंड्स, एल्बो एल्बो स्लीव में हम तीन इंच लेते हैं। और देखिए दो इंच का मार्जिन रख लेते हैं। चाहे तो आप देखिए फ्रेंड्स स्लीव राउंड का हाफ लीजिए, आपने साढ़े छः इंच लिया है, वहाँ से एक इंच एक्स्ट्रा हमने ढाई इंच की लाइन पे लिया है फ्रेंड्स। और देखिए इस तरह से हमने शेप को मिला देना है। दो इंच का मार्जिन ले लेना है। ये देखिए इस तरह से आप चाहे तो तिरछा मार्क कर सकते हैं फ्रेंड्स, चाहे तो सीधा भी रख सकते हैं। और हमने देखिए दो इंच का मार्जिन स्लीव में भी लिया है, जितना हमने बैक पार्ट में मार्जिन लिया है फ्रेंड्स उसी के अकॉर्डिंग हमने स्लीव में भी मार्जिन रख लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स हमने स्लीव की कटिंग कर ली है, दूसरे स्लीव में हम इस तरह से कट कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो हमारा फ्रंट पार्ट में आएगा हाफ इंच की उसमें गहराई दे देंगे। ये हमारा पार्ट फ्रंट के साइड आएगा। देखिए इस तरह से कट कर लेना है।
यहाँ पे देखिए हमने स्लीव की कटिंग भी कर ली, इसे दूसरी स्लीव भी कट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे सारे पार्ट की कटिंग लाइनिंग पे हो गई है। इसे कपड़े पे कट कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने कपड़े पे रखना है और इसकी कटिंग कर लेनी है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने कटिंग कर ली है। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अपने बैक और स्लीव को बना लेते हैं। इस तरह से देखिए हमने स्लीव की जो गहराई वाला पार्ट है इसे एक साइड रखा है जो हमारा सामने पड़ेगा, और बैक को भी हमने बना लेना है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे अपने फ्रंट पार्ट की हम सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, हमने कपड़े को सीधी उल्टी साइड से रखा है। ये हमारा साइड का पार्ट है। इसके ऊपर लाइनिंग को रख लेना है फ्रेंड्स और चारों तरफ से कच्ची सिलाई से इसको पैक कर देना है। ये हमारी रफ स्टिच रहेगी। ये देखिए जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है फ्रेंड्स, सारे कपड़े को हम कट कर देंगे। लाइनिंग के बराबर हमारा दोनों पार्ट आना चाहिए। इस तरह से हमने दोनों पार्ट को बना लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से करके इसमें हमारी सिलाई में चला था हाफ इंच, तो यही हाफ इंच हमारा इसमें से कम पड़ता है फ्रेंड्स। जब हमने दो इंच का मार्जिन रखा है तो इसमें हमारा हाफ इंच का मार्जिन कम हो जाता है। जब कटोरी ज्वाइंट करते हैं तो आधा इंच उसमें चला जाता है। तो हमने देखिए साइड वाले पार्ट को लाइनिंग के साथ बैठा लिया है। अब देखिए कटोरी वाले पार्ट को लाइनिंग के साथ बैठाएंगे। देखिए हमने दोनों पार्ट को आमने सामने रख के सिलाई करनी है फ्रेंड्स, ताकि हमारा पार्ट उल्टा ना हो, क्योंकि जब हम जब भी हम डबल पार्ट कट करते हैं तो हमारा दोनों पार्ट एक ही साइड का हो जाता है। ये देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है। देखिए दोनों पार्ट को हमने बना लेना है। अब देखिए हमने कटोरी को साइड वाले पार्ट में ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए इस तरह से करके हमने इसको पकड़ना है, ज्वाइंट कर लेना है। अगर आप अपने गले को ब्रॉड करना चाहते हैं फ्रेंड तो कटोरी थोड़ा हाफ इंच नीचे से लगाएंगे तो गले की ब्रॉडनेस बढ़ जाएगी। अन्यथा आप जैसा बनाना चाहें वैसा बना सकते हैं। परफेक्ट फिटिंग आती है फ्रेंड, बहुत अच्छा उभार आता है। आप एक बार बना, बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। आप लोग कहते हैं कि इसमें पफ नहीं आता मार्केट जैसा, बहुत अच्छा पफ आता है। हम इसी के अकॉर्डिंग अपने क्लाइंट का ब्लाउज बनाते हैं फ्रेंड, लेकिन कभी भी कोई शिकायत नहीं आती है। देखिए इस तरह से करके हमने इस, इस सिलाई को इस साइड कर लेना है। और जो गले के पास देखिए हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है फ्रेंड्स, इसको गले के शेप में कट कर देंगे। परफेक्ट हमारे गले का शेप भी आ जाता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए इस तरह से दोनों पार्ट को हमने साइड वाले पार्ट में ज्वाइन कर लेना है। दोनों साइड वाले पार्ट में दोनों कटोरी को ज्वाइन करेंगे। देखिए इस तरह से करके हमने अब दूसरी कटोरी को ज्वाइन करना है। जब हम पहली कटोरी ज्वाइन कर लेते हैं फ्रेंड, हमको एक अंदाज़ा मिल जाता है कि हम इसे किस साइड से ज्वाइन करें। आप चाहे नीचे से ज्वाइन करें या ऊपर से, दोनों साइड से हमारी कटोरी बराबर आनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से करके हमने कटोरी की सिलाई को डबल कर लेना है। ये देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर देंगे, गले की शेप में ले लेंगे। ये देखिए अब हम इस पर टक्स लगाएंगे फ्रेंड्स। इससे पहले हम अपने बेल्ट को बना लेते हैं। तो बेल्ट को देखिए फ्रेंड पलटेंगे। इसके लिए हमने कपड़े को सीधी साइड से रखा है और लाइनिंग के बेल्ट को हमने उसके ऊपर रखा है फ्रेंड, और दोनों को आमने सामने रख के हमने सिलाई कर लेनी है ताकि हमारा बेल्ट उल्टा ना हो।
देखिए इस तरह से हमने इसको फोल्ड कर लेना है और जहाँ से हमारा एक्स्ट्रा देखिए फ्रेंड्स उसको कट कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स हाफ इंच हुकाई का छोड़ देंगे। यहाँ पे हमने ढाई इंच लेना है और इस साइड देखिए दो इंच लेना है। जो हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है उसको कट कर देंगे। इस तरह से हमने बेल्ट को मेजर करके लगाना है ताकि हमारा पार्ट उल्टा या सीधा बड़ा और ऊंचा नीचा ना हो। ये देखिए इस तरह से हमने दोनों बेल्ट को तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। अब देखिए अपने कटोरी वाले पार्ट को लेंगे और बेल्ट को नीचे से रख के देख लेते हैं फ्रेंड्स कितना चौड़ा हमारा टक्स आएगा। देखिए इस तरह से करके हमने इसको नाप लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने बेल्ट को रखना है और देख लेना कितना कपड़ा हमारा बच रहा है, इसके अकॉर्डिंग इसमें टक्स लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ढाई इंच का कपड़ा हमारा बच रहा है फ्रेंड्स। तो इसका इस तरह से देखिए हमने सेंटर से इसको फोल्ड करना है जो हमने कटोरी का सेंटर बनाया था इस तरह से। और देखिए हम ढाई इंच का हाफ करेंगे जितना हमारा आएगा फ्रेंड्स, उसी के अकॉर्डिंग हमने टक्स लगा लेना है। तो यहाँ पे देखिए सवा एक इंच में हमारी टक्स लगेगी। देखिए फ्रेंड्स इसे हमने टक्स को लगा लेना है। टक्स की लंबाई हमने तीन इंच रखी है और चौड़ाई फ्रेंड्स हमने सवा एक इंच की रखी है। और देखिए अब हम इसमें बेल्ट ज्वाइन करेंगे। इसके लिए देखिए हमने बेल्ट को इस तरह से रखना है और इसके ऊपर देखिए अपने पार्ट को रख लेना है फ्रेंड्स। हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए हमें सिलाई कर लेनी है। और देखिए फ्रेंड्स जो हमारी टक्स है उसको इस तरह से दबा देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने एक साइड से बेल्ट को ज्वाइन कर लिया है। अब दूसरी साइड से बेल्ट को ज्वाइन करके इस तरह से रोल करते हुए ले आएंगे और लाइनिंग वाले बेल्ट को कपड़े की बेल्ट के साथ पकड़ेंगे फ्रेंड्स। और सेम उसी पे हमको सिलाई चलानी है जिसमें हमारी लाइनिंग के बेल्ट पे सिलाई चली है। कपड़े की सिलाई, कपड़े के बेल्ट की सिलाई और लाइनिंग के बेल्ट की सिलाई एक दूसरे के ऊपर चढ़ के आनी चाहिए फ्रेंड्स। देखिए इस तरीके से हमने इसको सिलाई कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स इसे हमने इस तरह से पलट लेना है। इससे हमारी सिलाइयाँ अंदर हो जाएंगी और फिनिशिंग के साथ अच्छे से दिखेंगी फ्रेंड्स। ये देखिए आप चाहे तो बेल्ट के ऊपर अलग से सिलाई चला सकते हैं और जहाँ कहीं से हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा है थोड़ा बहुत उसको कट कर लेंगे। इस तरह से हमारा एक पार्ट कंप्लीट हो गया। इस तरह दूसरा पार्ट भी बना लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमने दोनों पार्ट को बना लिया फ्रेंड्स। अब इस पर हम हुक और आई की पट्टी लगाएंगे। ये हमारी हुक की ब्लाउज है फ्रेंड्स। इसमें देखिए हमने इस साइड पर पट्टी का पार्ट लगाना है जो हमारे कपड़े का पार्ट होता है। इसमें हम आई बनाएंगे फ्रेंड्स। और देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करना पट्टी को, फिर एक फोल्ड करके इसकी सिलाई कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से करके हमने यहाँ पे बटन पट्टी लगा ली है। दूसरी साइड हम अपनी हुक की पट्टी लगाएंगे जो हमारी लाइनिंग की पट्टी होगी। ये देखिए इस तरह से करके हमने इस पट्टी को लगा लेना है।
और देखिए फ्रेंड्स इसको पलट देना है। इस तरह से हमने देखिए हुक और आई की पट्टी लगा ली है। ये देखिए एकदम इक्वली परफेक्ट पफ के साथ हमारा ब्लाउज बना है फ्रेंड्स। देखिए कितना अच्छा उभार आया है। ये देखिए इस तरह से हम नाप लेंगे, हमारी दोनों पट्टी बराबर से आनी चाहिए। अब देखिए फिर अपना बैक पार्ट लेंगे, इसके ऊपर देखिए फ्रंट पार्ट को रखेंगे। देखिए नीचे से बराबर रखते हुए फ्रेंड्स इसको हम सीधी साइड से इसके शोल्डर को ज्वाइन करेंगे तो एकदम परफेक्ट हमारा ब्लाउज आ रहा है फ्रेंड्स, कहीं से छोटा बड़ा नहीं हो रहा है। इस तरह से ब्लाउज कट करेंगे तो इसका उभार भी अच्छा आएगा और सिलाई भी आसान रहेगी फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा पफ आता है, कभी भी कोई कंप्लेन नहीं आई इस तरह से ब्लाउज बनाने पे। ये देखिए फ्रेंड्स इसमें शोल्डर को ज्वाइन कर लेना है। अब इसे उल्टा करेंगे, उल्टी साइड से हाफ इंच के मार्जिन में शोल्डर पे सिलाई चला लेनी है। ये देखिए इस तरह से हमने दोनों शोल्डर पे सिलाई को चला लेना है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जहाँ से हमारा शोल्डर थोड़ा सा ज़्यादा दिख रहा है इसको कट कर देंगे और अब इस पर स्लीव लगाएंगे फ्रेंड्स। देखिए स्लीव को हमने इस तरह से फोल्ड करना है, जो हमारा फ्रंट का साइड आएगा फ्रेंड्स, जिसमें हमने गहराई दी है हमारे फ्रंट में आएगा। ये देखिए इस तरह से करके सेंटर पहले हमने कट लगा लेना है। शोल्डर के सेंटर पे देखिए स्लीव को रखेंगे और इस तरह से फ्रेंड्स इस पर हम सिलाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने एक साइड सिलाई कर ली है स्लीव की। अब इसकी सिलाई को डबल कर लेंगे और दूसरी साइड भी स्लीव को इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स हमने दूसरी साइड भी स्लीव को इस तरह से ज्वाइन कर लेना है। स्लीव वाले पार्ट को खींचना नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि अगर हमारी स्लीव खींच जाती है तो इसकी फिटिंग अच्छी नहीं आती है और हमारे ब्लाउज की फिटिंग हमारे स्लीव पर ही डिपेंड करती है फ्रेंड्स। जितनी अच्छी हमारी स्लीव कटी रहेगी उतनी अच्छी हमारे ब्लाउज की फिटिंग भी आएगी। देखिए इस तरह से करके हमें स्लीव की सिलाई को डबल कर लेना है। दूसरी स्लीव भी हम इस तरह से लगा लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए अब देखिए अपने बैक पार्ट का सेंटर ले लेंगे और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हाफ इंच अपने बैक पार्ट से हम हटा देंगे। ये हाफ इंच हमारा बढ़ जाता है क्योंकि हमारा जो ब्लाउज है आगे की साइड कटोरी में हाफ इंच कटोरी ज्वाइन करते समय चला जाता है फ्रेंड। इसी के अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे हाफ इंच एक्स्ट्रा हो जाता है बैक में। और देखिए फ्रेंड्स स्लीव के जॉइंट को एक दूसरे से मिलाते हुए सीधी साइड से हमने देखिए सिलाई को चला लेना है और हमने बैक पार्ट में सेंटर लिया था, सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए हमने देखिए इस तरह सिलाई को कर लेना है किनारे से, एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है फ्रेंड। इसी तरह से हम दूसरी साइड भी कर लेंगे और ब्लाउज को उल्टा करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए पहले हमने सेंटर से अपने फ्रंट पार्ट को मिलाना है बैक पार्ट के सेंटर से और ये देखिए किनारे पे हमने सीधी साइड से सिलाई चला लेनी है, इससे हमारे ब्लाउज में फिनिशिंग आएगी। स्लीव के जॉइंट को एक दूसरे के साथ मिलाते हुए हमने सिलाई करनी है फ्रेंड्स। स्लीव का जॉइंट मिल के आना चाहिए जिससे हमारी फिटिंग परफेक्ट आए। ये देखिए एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे अब इसको पलट लेंगे फ्रेंड्स। पलटने के बाद भी किनारे से हमने सिलाई चला देनी है। अब देखिए इस पर हम फिटिंग की मार्किंग लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी हुक की पट्टी है। तो यहाँ पे देखिए पौने आठ इंच हमने कमर का लेना है, कमर का चौथाई इकतीस हमारी कमर है फ्रेंड्स, हमने पौने आठ इंच लिया है। साढ़े नौ इंच हमने अपने चेस्ट का लिया है, अड़तीस चेस्ट के अकॉर्डिंग। ये देखिए स्लीव राउंड लेंगे फ्रेंड्स। स्लीव राउंड यहाँ पे हमारा तेरह इंच है, उसका हाफ लेंगे साढ़े छः इंच। और इस तरह देखिए हमने फिटिंग की लाइन को मार्क कर लेना है। फिटिंग की दो तीन सिलाई चला लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से। तो जहाँ पे हमारा बैक का कट आया था फ्रेंड्स, सेम उसी पे हमारी फिटिंग भी आई है। ये देखिए कमर का चौथाई लेना है पौने आठ इंच, इकतीस कमर के अकॉर्डिंग। चेस्ट का चौथाई लेना है फ्रेंड्स, अड़तीस चेस्ट के अकॉर्डिंग उन्हें साढ़े नौ इंच लेना है। इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। स्लीव राउंड देखिए यहाँ पे साढ़े छः इंच लेना है। तो फ्रेंड्स अपने ब्लाउज में हम फिटिंग लगा के अपने ब्लाउज को सीधा कर लेंगे। देखिए इस तरह से फिटिंग लगा लेनी है। ये देखिए इस तरह से हमारा ब्लाउज बन के कंप्लीट हो गया फ्रेंड्स। इस पर हम पाइपिंग लगा लेंगे। यहाँ पे हमने पाइपिंग भी लगा ली है और देखिए पिन लगा लेते हैं। ये हमारे ब्लाउज का फाइनल लुक है फ्रेंड्स। परफेक्ट ब्लाउज बन के कंप्लीट हुआ है, परफेक्ट उभार के साथ फ्रेंड्स। तो देखिए आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.